असलाम अलेकुम वीवर्स आज हम अपना MS Word का फस्ट लेक्चर रिकॉर्ड करें और इसमें मैं आपको जो चीजें लेके चलूंगा इसमें आपको इंट्रोड़क्शन देता हूं मैं MS Word का जो आपका MS Word का वेलकम स्क्रीन है इसका हम आपको इंट्रोड़क्शन देते तो यह आपका हम MS Word को लोड करके हम MS Word के स्क्रीन पर आ गए और यह विंडोस से हमने MS Office को स्लेट किया और वहां से फिर हमने MS Word को स्लेट किया और स्क्रीन पर यह हमारा वेलकेम स्क्रीन हमारा सामने आगया, अचा इस वेलकेम स्क्रीन भी अगर आप ये गहर से देखें तो काम करने से पहले इसको जरा देख लेते हैं, इसको समझना महुत जरूर है, जब तक आप इसको समझ से इसको नहीं समझेंगे, तब तक आप तो इसमें काफी सारी तो यह आपका अगर आप इसमें गौर से देखें तो यह टॉप के उपर आपको जो यहां स्क्रीन निजर आ रहा है बॉटम तक मैं आपको सब बताता हूं कि इसमें यह टॉप के उपर आपका जो आप एरिया देख रहे हैं रेड़ वाला यह आपकी है टाइटल बार इस टा ठीक है इस पर रखेंगे माउस तो यह नीचे इसके टूल टेप आ जाएग इसके बाद पर यह देखें आपका रिस्टोर यह आपका मेन्यू आपका आप्शन अपेर हो रहा है और फिर यह मिनिमाइस का आप्शन है जब आप मिनिमाइस को क्लिक करते हैं तो यह हम डाउन तब यह उता है जब हम एक स्क्रीन पर एक सज़ादा विंडोज को ओपन करना चाहें तो हम इसको इस तरह करते हैं तो यह पोहनी पर एक कौरनर पर यह विंडो आजाती है और फिर हम दूसरे किसी सॉफ्टेयर को लोड करके उसकी विंडो इस जगह हम ले आते हैं फिर एक कुछलिए की वक्त में हम दोनों लों पर स्विचंग कर सकते हैं तो यह एक स्क्रीन के पर आप एंडो अपनी मरजी से जहां दिल चाहें आप सेट कर लें तो यह उप्षन तब यूज होता है जब एक सब्सक्राणा विंडोज को आपने इस इस स्क्रीन के पर रखना हो और और दोबारा जब इसको क्लिक करेंगे तो यह दोबारा मेक्समाइज यह नहीं फुल स्क्रीन रिस्टोर हो जाएगी आपकी इती और इसके बाद फिर इन तीन ऑप्शन के बाद फिर हम जब इस पर जाते हैं तो यह तो यहां पर सबसे पहले तो आपको प्रॉड़क्ट का न प्रॉड़क्ट के नहीं ने फाइल को सेफ किया है तो इसका बाद डिफॉल्ट जो नहीं रखता है वह रखता है डॉकुमेंट वन ठीक है अब जब दूसरा को डॉकुमेंट करेंगे तो इसका नाम रखें का डॉकुमेंट टू इसका डॉकुमेंट थ्री अनलेस के जब तक आप सब्सक्राभ नाम से जिस से उसको सेफ और पिर आप का जो है वह इस ना वो नम के है एदर इस्टोर हो जाएगा With आपने फ़र्स करें ABC के नाम से आपने सेफ किया फाइल को तो वह ABC यहां आ जाएगा नाम ठीक और इसका जिए extension है वह होता है DOC और उसके साथ last में लगा होता है X तो यानि आप यह कहलें कि इसका जो extension है वह आपका यानि जो use होगा वह बैप और लास्ट में इसके लगा होगा एक्स तो यह आपकी डॉक्स फाइल होगी यह आपको बताती है कि यह MS Office 2007 और उसके बाद के जो वर्जन्स हैं उनकी यह आपकी फाइल का एक्स्टेंशन होता है ठीक है तो जो भी फाइल होगी उस फाइल का नेम आ जाएगा यहां जैसे कि कि यहां पर आपका ABC आ गया और इसके बाद डॉक्स और एक्स एक्स मींस कि यह 2007 उसके बाद के वर्जन की फाइल है 2007 से पहले वर्जन थे ऑफिस 97 से लेके 2003 तक उसमें इसका एक्सेंशन होता था वो होता था डी ओसी डॉक्ट ठीक है और इसी तरीके से आपके दूसरे एक किस तरीके से से पर रहें इसको अच्छा अब आप अगर इधर आएं तो आपको यहां पर देखें एक छोटा साफ को ड्रॉप डाउन कॉम्बो बॉक्स नदर आ रहा है इसको जब हम क्लिक करते हैं तो यह बिसिकली होता है हमारे क्विक एक्सिस शॉटकट इसमें स्टोर ह अगर इधर जाएंगे तो फाइल में इधर देखें इस फाइल के नदर सारे ऑप्शन दिये में फाइल से वैज ओपन प्लोज इन्फो रिसेंट न्यू प्रिंट यही चीजें आपकी जह है वह आपकी जो है वह आपकी स्टोर होती है कहां इस आपके क्विक कस्टमाइज क आख में ने देखी थी नियू ओपन इनके शॉटकेट्स अफिया सेट कर लेते शॉटकट्स करने के लिए मैंने सारे इस आफ कर देता आप शॉटकर्ण करने के लिए आप इन में से यह सारी कमांड्स आप एज शॉटकट्क कर सकते कितनी कमांड्स में 12345678910 ठीक है और 11 आपकी command ने फिर बाकी आपके और दूसरा option ने अच्छा अब हम इसमें जैसे sequence में रखी हुए है तो जो सबसे minimum level command यूज होती है सबसे कम यूज होती है उसको हम कहते हैं वह है आपकी new यूजिकि फरस्ट टाइम आप new command क्रिएट करते हैं new से आप अपनी file open करते हैं उसके बाद फिर आप सेफ करते हैं फिर फाइल का ओपन करते रहते हैं ओपन करेंगे दूसरे दिन आगे फिर आप सेफ कर लेंगे फिर दूसरे दिन ओपन करेंगे फिर सेफ कर लेंगे ओपन है और सेफ तो आपकी command काफी तफ़ है तो सबसे पहले हम वो command इसमें रखते हैं आप तो सबसे पहले उसमें रख देते हैं जिसका जो सबसे कम use होती है let's say new है मैंने शॉटकट में अड़ हो घी फिर इसके बाद मैंने इसको open फिर open के बाद फिर सेव इसकी वैसे ही दी भी है इन्होंने ताके आप इसको अराम से इसी को क्लिक करके अपने शॉटकट और्गनाइज कर लाइज इसका फाइदा यह होता है कि आपको फिर फाइल के मेनी में जाने की जरूत नहीं पड़ती बलके इस ही आप टाइटल बार के पर आप इस अप्षेंस को डैरे determ suppress का लिएए जिसके सविच के आपके घर में pos इसे जो इसमें वह लगे होते ताके आप आर्म से चीज़ों को पहला तैर थैंक अब अब इसको आप ने कर दिया मिई counting कर लिया फिर अपने प्रिज्व तर यह आ प्र यहिक है प्रिइव यह प् यह आपका कैंसलेशन वगारा के लिए और इसके लिए अब हमने बेसिक कमांड से स्टोग कर लिए अब हमें इन कमांड को हम इसी ली डारेट जब भी हम फाइल को सेफ करना चाहेंगे तो हमें फाइल में जाकर के सेफ को प्रेस हरनी जरूरत नहीं है बलके हम सिंपली क्या कर जिए लिए लिखा नहीं को छोड़तें फिर बाद मैं इसको सेफ कर लें अब देखें यह कप यह जो चीज़ें हैं यह सारी आपकी यहां से स्वलोगी अब इसकिलावँ और कंशें में मतलब कैसे मोर कमांड समें मिंस यहां यहां जाएhouse तो मी आप जाके कलिक करें इस आपने को एक access tool बार में हम store कर सकते हैं ठीक है अब इसमें जैसे के हम ले लेते हैं इसमें कोई command ऐसी लेते हैं जो हम हमें जिसके लिए यही जाना पड़ता है जैसे के हम यह कहते हैं के जी हम इसमें a command store करते हैं आपकी कौनसी हम store कर लेते हैं इसमें नीचे आई और आप पेज सेटप की कमांड को मैंने क्लिक किया और इसको जाके एड कर देंगे तो यह यहां पर देखें एड हो गई है इसी तरीके से हम इसमें कोई दूसरी एक और को ऐसी कमांड ले लेते हैं जो दरा टिपिकल कमांड है अच्छा अब यह जो आपका पेज सेटप की कमांड इसको मैं स्टोर कर ले वेक्चुली यह है कहां इसको हम क्यों रख रहे हैं अभी हम इसको क्या करते हैं ओके करके अपना मेनी सेट कर देते हैं यह देगे पेज सेटप की कमांड यहां नहीं होती तो फिर हम कहां जाते इसको जाने के इसको जाकर हम कलिक करते हैं तो यह से जते उसको कॉमाण्ड को एक्टिप करने के लिए हमने डारेट्टली की हम वरना पेज लैब में जा रहे है तो यह आपने कोई एक्स स्टोन बार चेज़ लिए अपने नियुक पहई पर को जाना नीब पहें इस इतरीकिंधे हम जाते हैं कि इस אז आपके eerste को रिवीव जाते है स्पैल जाने के बाद यह रही स्पैल चैक नी ए अई एक सपैल चेक यह सका़्ट करते हैं वह हमें एंड़ offers जो अच्छा अब यहां तो बात होगे कि इसके आपके जो कमांड्स उनके अंदर आपने उनके शॉटकर चाट कि लेकिन जब आप बात करेंगे किसी कमांड को डिलीड करना लेट से इस दुन ऑप्शन को मैंने बिडीड करना है तो डिलीड करें के लिए किया करेंगे आप इधर ही जाएंगे more command में जाएंगे अब more commands के में यह command का जो area में तो सारी commands रखी वी है यहां से आप select करते जाएंगे वह इस window में जाती जाएंगे add होती जाएंगे लेकिन अगर आपको remove करनी हो तो आप click इस वक्षन एक्टिब नहीं क्योंकि कि आपने को command select नहीं की आपके इस command को remove करने चाहते हैं when you select the command and then remove it will be again restore from here to in same menu ठीक है इसी तरीके से हम जब आपका आते हैं page setup की command पर पर setup की command को अगर हम remove करने चाहते हैं तो यहां भी इंकाम करेंगे आप इसको page setup पर जागे click करें and then remove तो it will be finished from here यहां से वो चीज मूव हो जाएगी यानि मूव से मरा दिया है यहां से वट जाएगी ठीक तो जब आपको दोबारा कप यहां से कभी लोड करना होता यहां से इसको easily लोड कर सकते हैं यह देखें यह आपका यह च्छोटा समने इसका introduction दे दिया करते हैं यह इधर आ जाए उपर और पर पर ना हो तो हम इसकी position को यह करते हैं हम इसकी शोग इसकी position को यह देखें शोग विलोव टुदर इबन क्लिक करेंगे तो देखें यह चीज यहां जाएगा तो यह हमारा जो टाइटल बार था हमने आपको उस टाइटल बार का इंट्रोडेक्शन दिया और इसमें किस तरीके से हम काम करते हैं वह हमने आपको बताया और यह सारे option देखें इसमें active हैं अगर किसी option को भी हम directive करना चाहेंगा उसको सिर्फ just one click करेंगे तो वह unchecked बजाएगा और फिर यहां से remove हजाएगा दोबारा अगर set करना हो तो आप इसको रख सकते हैं तो यहां जो है हमने आपको जो इंट्रोडेक्शन दिया है वह आपको इंट्रोडेक्शन दिया है सिर्फ और सिर्फ आपको MS Word के जो welcome screen है इसका जो title बार है हम इसकी हमने इसका आपको पूर introduction दिया है और इसकी आपको detail बताईए अब हम यहाँ पर जो हमारा यह वाला जो introduction था वो हमारा complete हो गया अब हम आगे जो next है हमारा lecture है lecture two उसको आप follow कीजिएगा उसमें हम इस file से related in आपके जो file है home है जो यह आपका menu है इसको कहते है menu बार हम इसका आपको introduction next lecture में आपको detail देते हूं तो यह video आपके detail में मैं आपको पस्तमाम चीदें बता दी तो इस video को आप अच्छे से देखें इसमें को question करना होता आप question कर सकते हैं इसमें और और अच्छी आपको video लोगे तो इसको like कीजिए और subscribe कीजिए ताके दूसरे लोगों पूफाइदा हो असलाम अलेकुम